हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Rising Champs में। माई सेल्फ कृष्णा, और आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ एक नया टॉपिक जो कि Percentage का होने वाला है। देखिए, जब भी आप किसी भी टॉपिक को, Maths को जब आप सीखने की कोशिश करते हो तो बहुत बेसिक चीज़ें होती है जो सीखना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे बचपन से हम लोग को एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन के बारे में सिखाया जा रहा है और उसके साथ में Percentage भी आता है, क्योंकि आप ये सारी चीज़ें सीखते ही हो कुछ Percentage गेन करने के लिए, ठीक है ना। स्कूल में Percentage की ही तो लड़ाई होती है, तो यही सारी चीज़ें सीखने के लिए हम लोग जो है Percentage जो है निकालते हैं। तो Percentage भी जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है कॉन्सेप्ट या फिर मैं बोलूँ टाइप हो जाता है, जो कि आपको प्रिपरेशन में बहुत अच्छे से कवर करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और इसी का आज हम लोग कुछ इंट्रोडक्शन जो है स्ट्रक्चर देखेंगे कि Percentage एक्चुअली क्या होता है और आपको इसको किस तरीके से सॉल्व करना होता है। बट उसके पहले लेक्चर के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी डाउट हो तो नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें मैसेज या कांटेक्ट कर सकते हैं, या हम लोग की जो ऑनलाइन बैचेस हैं जिसमें आपके सारे के सारे जो डाउट होते हैं प्री एग्जाम के, मेंस एग्जाम में सॉल्व किए जाते हैं, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं Percentage के कुछ पार्ट, Percentage के कुछ इंट्रोडक्शन और उसके कुछ कॉन्सेप्ट। सो Percentage में सबसे पहले तो एकदम सिंपल सा रूल है, अगर किसी भी चीज़ का अगर आपको Percentage दिया है तो आप उसको लिखते कैसे हो, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड। मतलब जब भी आप Percentage निकालोगे, Percentage को अगर आपको हटाना है, जैसे ये जो Percentage दिया है इसको हटाना है, तो जस्ट आपको क्या कर देना है, डिवाइड बाय हंड्रेड कर देना है। और ऐसी वैल्यू को हम लोग कहते हैं फ्रैक्शन। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले तो देखेंगे कि Percentage को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं और फ्रैक्शन को Percentage में। बट क्या उसके पहले आपको ये बात पता है कि फ्रैक्शन क्या होता है? फ्रैक्शन यानी कि वो वैल्यू जो ऊपर और नीचे यानी कि डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मेंशन की जाती है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मेंशन की जाती है। अगर मैं बोल रहा हूं कि 25% और अगर मैं इसको Percentage हटाना चाहता हूं, यानी कि मैं फ्रैक्शन में इसको कन्वर्ट करना चाहता हूं, Percentage को फ्रैक्शन में अगर मैं कन्वर्ट करना चाहता हूं, या फिर सिंपल बोलूं कि Percentage हटाना चाहता हूं, तो सिंपल आप क्या कर दोगे, 25 को डिवाइड बाय 100 कर दोगे और ये बन जाएगा आपका वन बाय फोर। तो आप 25% बोलो या वन बाय फोर बोलो, एक ही बात है। जैसे अगर आप 50% बोलो या फिर मैं बोलूँ कि मुझे आधा Percentage मिला है, तो एक ही बात होती है। हाफ Percentage मतलब टोटल 50% मुझे मिला है, तो एक ही बात हो जाती है आपकी, ठीक है। सो यहाँ पर सबसे पहली चीज कि कन्वर्जन आपका कैसे होता है ये सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है कि कन्वर्जन में क्या-क्या वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। क्योंकि जैसे अगर मैं बोलूँ कि वन बाय टू को हम लोग क्या बोलते हैं, तो पहले सबसे पहली चीज तो आप ये लिख दो कि फ्रैक्शन को जब भी आपको Percentage में बनाना है तो आपको करना है इसको मल्टीप्लाई बाय या बोलो डिवाइड बाय हंड्रेड, और अगर आप Percentage को फ्रैक्शन में बनाना चाहते हो तो क्या कर दोगे आप, डिवाइड बाय, सॉरी यहाँ पे मैंने दोनों भी उल्टा लिख दिया, तो यहाँ पर अगर आप फ्रैक्शन को PERCENTAGE में करना चाहते हो तो इंटू हंड्रेड, और PERCENTAGE को अगर आप फ्रैक्शन में करना चाहते हो तो डिवाइड बाय हंड्रेड आपका आ जाएगा, या फिर मल्टीप्लाई बाय वन बाय हंड्रेड भी आप लिख सकते हो, या फिर डिवाइड बाय हंड्रेड। तो ये दोनों चीज़ें, तो अगर मैं हाफ को PERCENTAGE में लिखना चाहता हूँ तो ये फिफ्टी PERCENTAGE लिखा जाता है। वन बाय थ्री को thirty three one by three percentage कहा जाता है। वन बाय फोर को ट्वेंटी फाइव PERCENTAGE कहा जाता है। अब आप बोलोगे सर ये कैसे बन रहा है, तो देखो ये इसी तरीके से बन रहा है कि इसको अगर आप जैसे thirty three by three percentage है तो आप इसको कैसे लिखते हो, thirty three one by three percentage को आप पहले तो बोलोगे थ्री थ्री ज़ा थर्टी थ्री थ्री ज़ा आपका हो जाएगा नाइन्टी नाइन, और प्लस वन अगर मैं कर दूं तो आपका हो जाएगा हंड्रेड बाय थ्री PERCENTAGE. और PERCENTAGE हटाने के लिए आप क्या करोगे, डिवाइड बाय हंड्रेड करोगे। तो अगर मैं हंड्रेड और हंड्रेड को कैंसिल कर दूं तो आपको क्या दिखेगा, वन बाय थ्री दिखेगा। तो यहाँ पर मैं पहले बात तो कुछ PERCENTAGE के यहाँ पर हम लोग फ्रैक्शन वैल्यू जो है लिख लेते हैं, और ये बहुत ज़रूरी क्यों है, क्योंकि देखो एग्जाम में अक्सर कुछ वैल्यूज PERCENTAGE की ऐसी आती हैं, जैसे कि अगर मैं बोल रहा हूँ कि मुझे सिक्स हंड्रेड का sixteen two by three percentage बताओ, सिक्स हंड्रेड का sixteen two by three percentage बताओ, तो क्या आप बार बार कन्वर्जन करोगे क्या? नहीं। अगर आपको पता है कि सिक्सटीन टू बाय थ्री का मतलब वन बाय सिक्स होता है, तो आई थिंक सिक्स हंड्रेड का वन बाय सिक्स अगर मैं निकालूं तो आई थिंक ये बहुत सिंपल है कि हंड्रेड वैल्यू आ जाएगी। तो अगर आपको कुछ PERCENTAGE के यहाँ पे फ्रैक्शन वैल्यू ऑलरेडी पता है तो बहुत ईजी हो जाता है किसी भी क्वेश्चन का आंसर निकालना बहुत ही जल्दी। तो अगर मैं यहाँ पर कुछ फ्रैक्शन वैल्यू के जो है PERCENTAGE पहले बात तो लिख देता हूँ, ये आप अच्छे से नोट कर लो, और आप जितने अच्छे से इसको रट सकते हो, याद रख सकते हो, मेमोराइज कर सकते हो, उतने अच्छे से मेमोराइज कर लो, ठीक है। सो वन बाय सेवन, अब वन बाय एट को क्या कहा जाता है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव PERCENTAGE, ठीक है। वन बाय नाइन को कुछ वैल्यू तक हम लोग जो है इनके PERCENTAGE और फ्रैक्शंस जो है सीख लेंगे, याद रख लेंगे, ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना आए। One by eleven, nine one by eleven percentage होता है, और वन बाय जो ट्वेल्व होता है वो होता है आपका eight one by three percentage. इतना ही लिखेंगे हम लोग, वरना लिखने के लिए आप काफ़ी आगे तक भी जा सकते हो, और इसमें वेरिएशंस भी होती है, वो भी आप चाहिए तो लिख सकते हो। वेरिएशन की जहाँ तक मैं बात कर रहा हूँ, मतलब अगर यहाँ पर, आ, यहाँ पर अगर मान लो twenty two two by nine percentage होता, मान लो अगर twenty two two by nine percentage होता, तो इसको आप क्या लिखते, जैसे ये तो वन बाय नाइन है ना, इसको आप क्या लिखते, टू बाय नाइन। तो अगर आपको थोड़ा सा डेप्थ में जाना है तो इस टाइप के PERCENTAGE भी आपको जो है देखने के लिए मिलते हैं। अक्सर आपको एग्जाम में कौन सा देखने के लिए मिलता है मालूम है, thirty three point seven percentage.
जो इसका अगर आप थोड़ा सा ध्यान दो तो ट्रिपल वैल्यू है। तो ट्रिपल वैल्यू का मतलब आप वन बाई एट नहीं लिखोगे, आप क्या लिखोगे, थ्री बाई एट लिखोगे। तो अगर आप थोड़ा सा डेप्थ में जाते हो Percentage की कन्वर्जन में, तो ऐसे कन्वर्जन्स भी आपको देखने के लिए मिलते हैं जो कि एग्जाम में अक्सर आपको आते हैं। सो आई थिंक पहली बात तो ये कि सभी चीज़ों को अच्छे से आप नोट कर लेना, क्योंकि ये आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे किसी क्वेश्चन को कम से कम टाइम में सॉल्व करने के। और कुछ ऐसे वैल्यूज़ भी two by nine, three by eight, ये आपको बहुत एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे। तो जब आपको कोई क्वेश्चन में जब ये सारी वैल्यूज़ देखने के लिए मिले तो आप ज़रूर उसको नोट डाउन जो है ज़रूर कर सकते हो, आप उसको नोट डाउन जो है ज़रूर कर सकते हो। ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि क्वेश्चंस आपके कैसे बनेंगे इसमें। सो, पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब थोड़े से क्वेश्चन सिंपल ही रहेंगे, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं, क्योंकि आज हम लोग इंट्रोडक्शन में, बट स्टिल बहुत सारे लोगों को इसके इक्वेशंस बनाने में भी प्रॉब्लम होता है। तो जिसको नहीं आ रहा है वो केयरफुली, जैसे कि अगर मैं बोलूँ एटीन परसेंटेज, Percentage को हटाने के लिए आप जानते हो डिवाइड बाय हंड्रेड किया जाता है। Of which number, which number मतलब कौन सा नंबर है। एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि Percentage एक ऐसा टॉपिक है जहां पर आपको वर्ड प्रॉब्लम्स के इक्वेशन बनाना सिखाया जाता है। क्योंकि देखो maths is all about two things, एक आपका कैलकुलेशन होता है प्लस माइनस इंटू डिवीजन, और एक होता है आपका वर्ड प्रॉब्लम। सो आप कितने अच्छे से कैलकुलेशन करते हो, कितने फास्ट कैलकुलेशन करते हो, और आप कितने अच्छे से उनके लैंग्वेज को समझते हो, ये दो चीजें होती है। तो कैलकुलेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, और क्वेश्चन अंडरस्टैंडिंग जो कि वर्ड प्रॉब्लम्स को पढ़ते पढ़ते समझते समझते आप समझोगे, इक्वेशन तैयार करते करते समझोगे, तो वो ये टॉपिक में आप जो है सीखने वाले हो। तो ये टॉपिक बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरा का पूरा पार्ट जो है आप इसका जरूर देखना। सो 18 percentage of which number, which number दिया इसलिए मैंने एक्स लिया है, is, is 12 percentage of 75। ठीक है, आप समझ रहे हो ना इक्वेशन कैसे बन रहा है कि किसी नंबर का 18% जो है 75 का 12% के बराबर है। सो अगर मैं इसको बस सॉल्व करूं, अब इसको बस देखो इक्वेशन तैयार है, इक्वेशन तैयार होने के बाद क्या करना होता है, जस्ट कैलकुलेशन। तो सिक्स थ्री जा हो गया, सिक्स टू जा हो गया, थ्री वन जा हो गया, थ्री ट्वेंटी फाइव जा हो गया, और ट्वेंटी फाइव टू जा कितना होता है, फिफ्टी आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट आ जाएगा। तो यहाँ पर जस्ट आपको इक्वेशन बनाना है, जस्ट आपको क्या करना है, इक्वेशन बनाना है केयरफुली और कैलकुलेशन करना है। ये दोनों करने में आपको टोटल जो है 20 से 30 सेकेंड लगने चाहिए। ठीक है, थोड़ा सा आप टाइम भी ले सकते हो, जब मैं ये मैं एग्जाम की बात कर रहा हूँ कि इतना कम टाइम आपको एग्जाम में लगना चाहिए, वरना यहाँ पर फिलहाल आप थोड़ा सा इक्वेशन बनाने के लिए टाइम जरूर लो। चलिए और क्वेश्चन पे आते हैं, थोड़ा सा आप इसको पहले खुद सॉल्व कर लो, उसके बाद जो है यहाँ पर देखना है कि करके हम लोग इसका इक्वेशन कैसे बना रहे हैं। सो 36 परसेंटेज, परसेंटेज का मतलब आप समझ रहे हो, नीचे 100 of 36 is equals to 54 percentage of x। यहाँ पर तो सिंपल सिंपल दे दिया गया, सो 100 100 कैंसिल। अब देखो कुछ लोग को कैंसिल करने में भी प्रॉब्लम होता है, तो देखो आप ये बात समझो कि अगर मैं 36 इंटू 36 और 54 को अगर ये साइड भेजता हूँ तो वो 54 नीचे लिखा होता है, मतलब इक्वल्स टू के अगर मैं आजू बाजू कोई भी नंबरों को करूँ तो वो अपना प्लेस बदल देंगे। ये ऊपर है न्यूमरेटर में है तो नीचे आ जाएंगे डिनोमिनेटर में, और 54 न्यूमरेटर में अगर मैं इसको उस साइड भेजना चाहता हूँ तो वो नीचे डिनोमिनेटर में आ जाएंगे। सो अब अगर मैं इसको कैलकुलेट करूँ, नाइन सिक्स ज़ा, नाइन फोर ज़ा, सिक्स वन ज़ा, सिक्स सिक्स ज़ा, तो ये हो जाएगा 24, इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका फिर से राइट आ जाएगा। ठीक है, तो आई थिंक आप समझ रहे हो। तो कुछ अच्छे इक्वेशंस जो है आप फटाफट जो है सॉल्व करना। अ, कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने में टाइम थोड़ा सा लगेगा यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि, अ, आगे आपको देखने के लिए मिलेंगे वैसे क्वेश्चन, फिलहाल इस क्वेश्चन पे आते हैं। 65 percentage of a number is 21 less than than the four fifth of that number. तो देखो वो जो नंबर है वो दोनों सेम नंबर है, कोई अलग अलग नंबर यहाँ पर नहीं लिया गया। और ये क्या कहा गया कि उसी नंबर का पचहत्तर परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट जो है उसके fourth fifth of a number से 21 कम है, 21 छोटा है। देखो इसको आप दो तरीके से बनाते हो, हम लोग इसको दो तरीके से सीखते हैं। जैसे कि अगर मैं फोर फिफ्थ ले लूँ ऑफ अ नंबर, नंबर मतलब एक्स, अगर मैं इसको 65 percentage of the same number से माइनस कर दूं तो आपको आंसर कितना मिलेगा, 21 मिलेगा। या फिर, या फिर 65 परसेंटेज ऑफ अ नंबर में अगर मैं 21 ऐड कर दूं तो आपको फोर फिफ्थ ऑफ अ नंबर मिलेगा। देखो मतलब समझने के अलग-अलग तरीके, इक्वेशन बनाने के अलग-अलग तरीके, आप चीज़ों को कैसे समझ रहे हो। मैं ऐसे समझता हूं कि ये है ए, जैसे ये जो है आपका ए है, ओके एक सेकेंड जस्ट, हाँ, ये जो है वो आपका ए है और ये आपका बी है। मैं बोल रहा हूं कि ए जो है वो बी से 21 साल छोटा है, ए जो है बी से 21 साल छोटा है यहाँ पर। तो अगर मैं ए में 21 साल ऐड कर दूं, 21 ऐड कर दूं तो वो बी के बराबर हो जाएगा, या फिर मैं बी माइनस ए बोलूं तो 21 आ जाएगा। तो अपने अपने समझने के तरीके। अब एक बार आपने इक्वेशन बना लिया, एक बार आपने इक्वेशन बना लिया तो देखो अब मैं इसको जरा सॉल्व करता हूँ, ये वाला रफ कर देता हूँ मैं, ये वाला रफ कर देता हूँ, कोई भी एक इक्वेशन आप सॉल्व कर सकते हो। सो ये आ जाएगा आपका थर्टीन बाय ट्वेंटी, क्योंकि ये दोनों को मैंने फाइव फाइव से कट कर दिया। माइनस फोर अपॉन फाइव एक्स, चलो इसको माइनस नहीं करता हूँ मैं, इसको इधर ही रहने देता हूँ वरना वैल्यू पूरी माइनस में बन जाएगी। फिर इसके बाद मैं फोर अपॉन फाइव को माइनस थर्टीन अपॉन एक्स से माइनस कर देता हूँ और इसका वैल्यू मुझे ट्वेंटी, दोनों का एलसीएम जो है निकाल लेता हूँ। एलसीएम फाइव और ट्वेंटी का ट्वेंटी ही होता है। सो इसको ट्वेंटी बनाने के लिए फोर से मल्टीप्लाई किया तो sixteen x minus thirteen x equals to twenty one और वैल्यू कितना मिलेगा आपको थ्री एक्स अपॉन ट्वेंटी, तो ट्वेंटी को मैं वो साइड भेज दे रहा हूँ यहाँ पर। So three cancel seven cancel, so x का वैल्यू आपका वन फोर्टी आ जाएगा क्योंकि ट्वेंटी सेवन आपका वन फोर्टी, ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम राइट आंसर है। ठीक है, यहाँ पर आप समझ रहे हो कि इक्वेशन बनाना कितना जरूरी है। कुछ लोगों को नहीं आ रहा होगा बट कोई बात नहीं, आप आराम से क्वेश्चन पढ़ो और इक्वेशन बनाना सीखो, धीरे धीरे वो आप पूरा सीख जाओगे। <clears throat> चलो अब ये कैसा क्वेश्चन है कि 1.14 को आप कैसे एक्सप्रेस करोगे Percentage में अगर आपको उसको 1.9 से कंपेयर करना हो तो। मतलब 1.14, 1.14 ये बार बार आगे क्यों जा रहा है, 1.14 1.9 का कितना Percentage है ये आपको एक्चुअली बताना है। तो अगर देखो कुछ लोग पॉइंट को देखकर थोड़ा सा घबरा जाते हैं, तो मैं क्या बोलता हूँ कि पॉइंट को हटा दो, 114 कर दो इसको, और 114 करने का मतलब है कि आपने इसको 100 से मल्टीप्लाई किया, तो नीचे वाले को अगर मैं एक 100 से मल्टीप्लाई किया तो नीचे 100 लिखना जरूरी है, और नीचे वाले को 10 से मल्टीप्लाई किया तो ऊपर 10 लिखना जरूरी है। ठीक है ना, आई थिंक आप अब समझ रहे हो ना कि ऊपर 100 से मल्टीप्लाई किया मैंने तभी वो दोनों पॉइंट हट गए, और नीचे वाले को 10 से मल्टीप्लाई किया तभी ये पॉइंट हट गया, तो दोनों को ऊपर नीचे आपको वैल्यू जो है लिखनी पड़ेगी। अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये कट हो जाएगा आपका 0 0, तो बचेगा 1140 अपॉन 19, और अगर मैं इसका आंसर निकालूँ तो आई थिंक ये कितना सा हो जाता है, ये 6 सा होता है 114, तो ये आ जाएगा आपका 60 Percentage. मतलब one one one, one point one four जो है वो 1.9 का 60 Percentage है। अगर मैंने ऐसा कहा होता कि 20 जो है वो 100 का कितना Percentage है तो आप बोलते 20 Percentage, बट यहाँ पर इतनी सिंपल वैल्यू आपको नहीं दी गई है, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर कैलकुलेशंस जो है, ऑब्जर्वेशन जो है वो आपका करने आना चाहिए। ठीक है, इक्वेशन जो है फॉर्म करने आना चाहिए। चलिए कुछ क्वेश्चन और। Sixty percentage, sixty percentage of A is equals to three by four of B. Simple equation मेरा तैयार हो गया, अब सॉल्व करूंगा मैं इसको। ट्वेंटी थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर ज़ा, ए और बी को एक साइड ले लिया मैंने, 3 और 4, और इक्वल्स टू के जब 4 को वो साइड भेजूंगा तो ऊपर आ जाएगा, 3 को इक्वल्स टू के साइड भेजूंगा तो 3 आपका नीचे आ जाएगा। सो, ये 3 और 3, 4 और 4 जो है वो आपका ओके, ओके यहाँ पर एक गलती कि 25 ज़ा होता है 100, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका 4 नहीं आएगा, यहाँ पे आपका 5 आ जाएगा।
सो थ्री और थ्री कैंसिल, और ए और बी का जो रेशियो है वो आपको फाइव इज टू फोर दिख रहा है, ठीक है ना। छोटी छोटी गलतियां कभी कभी हो जाती है, सो कोई नहीं, उसको थोड़ा सा आप ध्यान देते रहना, कुछ रहेगा तो मुझे जरूर पूछना। तो फाइव इज टू फोर जो है वो ए और बी का यहाँ पर आपका रेशियो बन जाएगा। देखो एकदम सिंपल है, बहुत सिंपल है। लोगों को अब आप लोग को धीरे धीरे समझ में भी आ रहा होगा कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने होते हैं। चीजें बड़ी सिंपल होती है, बस आपको उसको थोड़ा सा बनाने आना चाहिए शुरू में, और बात का जो पार्ट है वो सिर्फ कैलकुलेशन का पार्ट है। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन और, और ये सबसे अच्छा क्वेश्चन है इस पार्ट का, ये सबसे अच्छा क्वेश्चन है इस पार्ट का, तो समझने की कोशिश करते हैं कि what rate percentage one minute twelve second to an hour. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब पहले आप समझो, ठीक है। एक मिनट बारह सेकेंड जो है वो एक घंटे का, एक आवर का कितना Percentage है, ये आपको पूछने की उन्होंने कोशिश की है। अब देखो एक बात मैं आपको बताता हूँ, इसमें लॉजिक क्या है, इसमें कॉन्सेप्ट क्या है कि देखो केजी और ग्राम को कभी भी आप प्लस माइनस नहीं करते, या मीटर और सेंटीमीटर को आप प्लस माइनस कभी नहीं करते, क्योंकि यूनिट दोनों की अलग अलग है। अगर आपको दोनों को प्लस करना है तो दोनों ग्राम होने चाहिए, तो दोनों केजी होने चाहिए। अगर मैं वन केजी और चार सौ ग्राम बोल रहा हूँ तो इसको आप थाउजेंड केजी, थाउजेंड ग्राम और फोर हंड्रेड ग्राम बोलो तब चलेगा, बट इन दोनों को आप ऐड नहीं कर सकते, इन दोनों को आप जरूर ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर दोनों के टाइम का यूनिट अलग अलग है। तो पहले बात तो मैं ये कर लेता हूँ कि दोनों का टाइम का यूनिट मैच कर लेता हूँ। एक मिनट बारह सेकंड में टोटल सेकंड कितने होते हैं? एक मिनट बारह सेकंड में टोटल सेवेंटी टू सेकंड होते हैं, ठीक है ना, राइट कहा ना मैंने, क्योंकि एक मिनट में साठ सेकंड और बारह सेकंड प्लस कर दो तो सेवेंटी टू सेकंड, और एक घंटे में लगभग सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकंड होते हैं। अब सिक्सटी इंटू सिक्सटी कैसे आया, आई थिंक आपको ये बात थोड़ा सा आ, समझ रहा होगा कि एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, साठ मिनट होते हैं एक घंटे के अंदर, और एक मिनट के अंदर सिक्सटी सेकेंड होते हैं। तो अगर मैं बोल रहा हूं कि वन आवर में सेकेंड कितने होते हैं, तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी, हर एक मिनट में साठ सेकेंड होते हैं, तो साठ मिनट में कितने सेकेंड होंगे, तो ये आपका थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड हो जाएगा। और जहां तक मैं क्वेश्चन की बात करूं, सो क्वेश्चन के हिसाब से सेवेंटी टू सेकेंड जो है वो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सेकेंड का कितना Percentage है, ये आपको पूछा गया था। तो double zero double zero cut, thirty six one ज़ा, थर्टी सिक्स टू ज़ा, सो टू Percentage जो आएगा वो इसका आंसर आ जाएगा। Two percentage option number C आपका राइट हो जाएगा। सो आप देख रहे हो कि क्वेश्चन के आंसर्स निकालना काफी सिंपल होता है, बट क्वेश्चन का इक्वेशन बनाना, जैसे कि इक्वेशन देखो बस इतना सिंपल सा था बट ना आपको क्वेश्चन के अंदर 72 दिख रहा है, ना आपको क्वेश्चन के अंदर 3600 दिख रहा है। तो ये कहाँ से आया? ये छोटी छोटी बातें जो है आपको कैच करने आनी चाहिए, बस इंफॉर्मेशन होना चाहिए। एक बार वो आपको याद है, एक बार आपको क्लिक हो गया तो आई थिंक बस आपको कैलकुलेशन करना है। मैथ्स को थोड़ा सा याद कर लो, मैथ्स को मैं थोड़ा सा याद कर लो। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें जो होती है वो याद करने जैसी होती है। याद है तो आप बहुत ईजीली उसको जो है सॉल्व कर सकते हो। आई होप आप लोगों को वीडियो जो है पसंद आ रहा होगा। नेक्स्ट लेक्चर में इसका आगे का पार्ट हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए सभी को take care and good bye.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.